नमस्कार, आप देख रहे हैं आज की खास बात अपने दोस्त वीर सिंह के साथ। दोस्तों, मुंबई मीरा रोड भाईंदर के पास में नायगांव पुलिस थाना क्षेत्र अंतर्गत एक दिल दहला देने वाली घटना सामने आई है। यहाँ एक प्रेमी ने अपनी ही प्रेमिका की गला घोंटकर हत्या कर दी और उसके शव को सूटकेस में भरकर उसे गुजरात के वापी स्थित पारडी इलाके में फेंक दिया। पुलिस ने आरोपी प्रेमी को गिरफ्तार कर लिया है। बताया जा रहा है कि प्रेमी शादीशुदा है। पिछले पाँच वर्षों से मृतक युवती के साथ वो प्रेम संबंध में थे। वहीं मृतक युवती नेपाल की रहने वाली बताई जा रही है, जो फिल्मों में हेयर ड्रेसिंग का काम किया करती थी। नायगांव के सनटेक टावर में रहने वाली उनतीस वर्षीय नैना मनोहर शुक्ला के साथ प्रेम संबंध में थी और ये प्रेम संबंध पिछले पाँच वर्ष से दोनों के बीच था। दोनों के बीच न जाने कई बार शारीरिक संबंध भी बनते आए। कई बार ऐसा होता था कि मनोहर नैना के घर पे रुक जाया करता था। कुछ समय बाद जब नैना को यह पता चलता है कि जिसके साथ वो प्रेम संबंध में है वो ऑलरेडी शादीशुदा है, पहले से उसकी शादी हो चुकी है, यानी कि नैना को झूठ में रख के उसके साथ शारीरिक संबंध मनोहर बनाया करता था। इस बात का जब नैना को पता चला तो नैना ने काफ़ी इसका विरोध किया। इन दोनों के बीच में काफ़ी विवाद भी हुए। नैना ने बलात्कार जैसे केस इसके ऊपर दर्ज भी की पुलिस में जाकर के। इस केस को वापस लेने के लिए मनोहर शुक्ला लगातार नैना पे दबाव बना रहा था, जिससे दोनों के बीच में तनाव बढ़ते जा रहे थे, दूरियां बढ़ती जा रही थी और मैटर खराब होते जा रहा था दिन पे दिन। एक दिन ऐसा आता है कि नैना की बहन उसको फ़ोन करती है, उसका फ़ोन अचानक लगना बंद हो जाता है और तारीख 9 अगस्त को होती है। 9 अगस्त को नैना का फ़ोन बंद हो गया। उसकी बहन परेशान हो गई। परेशान होकर उसने 14 अगस्त को पुलिस में इसके गुमशुदा होने की रिपोर्ट दर्ज कराई। जब पुलिस ने सीसीटीवी फुटेज देखा तो उस फ्लैट से मनोहर एक सूटकेस लेकर जाते हुए दिखा। जब सारी चीज़ों की सच्चाई पाई गई तो नैना की मृत शरीर भी मिले, जिसमें हाथ में बने हुए टैटू से इसकी पहचान भी हुई कि यह नैना ही है। शनिवार रात पुलिस ने मनोहर शुक्ला और उसकी पत्नी को हिरासत में लेकर पूछताछ की तो उसने बताया कि उसने नैना की हत्या पानी के टब में डुबो कर की है और शव को पारडी पुलिस स्टेशन के हद में खाड़ी में फेंक दी है।
कि नैना महत का एक बॉयफ्रेंड था, वो जो मनोहर शुक्ला करके है, थर्टी फोर उसकी एज है, तो वो और वो रिलेशन में थे, लेकिन दोनों में कुछ उसने 2018 में शादी कर ली मनोहर शुक्ला ने, तो उनके रिलेशन थोड़े ख़राब हो गए। उसके बाद वालिव पुलिस स्टेशन में 376 का गुना दाखिल किया है नैना महत जो मयत है उसने, और विरार पुलिस स्टेशन में 324 का एक गुना दाखिल हुआ है। और ये गुने जो दो गुने दाखिल हुए हैं वो वापस लेने के लिए जो मनोहर शुक्ला है वो बार बार उसे परेशान करता था, उसको फ़ोन करता था, उसको धमकी देता था कि मेरे जो गुने हैं वो वापस ले लो। और 12 अगस्त को जब वो उसको उधर वो फिल्म लाइन में हेयर ड्रेसर है, यानी फिरियादी और उसकी बहन हेयर ड्रेसर का काम करती फिल्म लाइन में, और ये जो आरोपी है मनोहर शुक्ला वो भी फिल्म लाइन में ही काम करता है। तो उधर से फ़ोन आया कि आपकी बहन फ़ोन नहीं उठा रही है, तो उन्होंने जाके घर में देखा जया महत ने, तो नैना महत बारह तारीख से मिसिंग है, इसीलिए चौदह तारीख को इधर आके उसने मिसिंग दाखिल किया। फिर हमने मनोहर शुक्ला को बुलाया और उसका भी इंट्रोगेट किया, तो उन्होंने ज़्यादा कुछ बताया नहीं। फिर जो नैना महत जहाँ सनटेक में रहती थी, तो सनटेक में जाके हमने सीसीटीवी फुटेज चेक किया, तो सीसीटीवी फुटेज में ये दिखाई दिया कि सुबह ग्यारह से बारह बजे तक ये जो मनोहर शुक्ला उसके घर आया है, फिर बाहर गया है, फिर दोपहर को फिर से आया है और रात को वो अपने वाइफ के साथ उधर आया, उसको वो अंदर गया, फिर एक ट्रॉली लेके बाहर जा रहा है और ट्रॉली लेके जो उसके वो आगे बैठा है, वाइफ पीछे और ट्रॉली बीच में, उसकी छोटी लड़की, ऐसे करके वो पूरा यहाँ से बलसाड़ गुजरात तक गया। उधर जाके खाड़ी किनारे उधर उसको बॉडी को फेंक दिया।
कितने किलोमीटर ट्रैवल किया मैडम
यहाँ से एक डेढ़ सौ किलोमीटर वो टू व्हीलर पे वो बॉडी को लेके गया है उधर।
कौन कौन थे उसके साथ?
उसकी वाइफ थी और छोटी बच्ची थी जो दो साल की है वो। हाँ, उसके हाथ है, इसके इसमें दो सौ एक में तहत पुरावा नष्ट करने के इसमें उसकी वाइफ भी है।
दोस्तों, मुंबई में आए दिन ऐसी खबरें आती रहती हैं। हालाँकि मुंबई में कोई नई बात नहीं है कि शादीशुदा व्यक्ति झूठ बोलकर या सच बोलकर या मर्जी से या खिलाफ से एक दूसरे के साथ रहते हो, लेकिन इस तरीके से किसी के अगर जान जाती है तो कहीं न कहीं ये एक बड़ा विषय हो जाता है, क्योंकि कोई अपना देश, अपना राज्य छोड़कर मुंबई जैसे शहरों में अपनी नई पहचान बनाने के लिए कई लाख लोग वहाँ रहते हैं, कई लाख प्रतिदिन वहाँ जाते हैं। लेकिन ऐसे कदम ना उठाए, बीसीएन आप सबसे यही अपील करता है कि आप अपने साथ वाले व्यक्ति की अच्छी तरह से जांच पड़ताल जरूर करें। आप देख रहे हैं आज की खास बात अपने दोस्त वीर सिंह के साथ सिर्फ INBCN NEWS पे। जय हिंद।